हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए आज पढ़ते हैं हम Rahim और Kabir के दोहे। बच्चों, Rahim और Kabir के दोहे हमारे जीवन में प्रसन्नता लाने वाले दोहे हैं, हमें सदमार्ग पर चलाने वाले दोहे हैं। इन दोहों का अगर हम दोहराएँगे, इन पर हम चलेंगे तो हमारे जीवन में लाभ ही लाभ होगा। आइए उन दोहों को पढ़ें, समझें और अपने जीवन में अपनाएँ। सबसे पहले इसमें आने वाले कठिन शब्दों को जानेंगे। कठिन शब्द हैं बापुरो, माखन, पायन, धनेरी, रहियो, धुने। तो बच्चों, इन शब्दों का उच्चारण सही प्रकार कीजिए और लेखन कार्य का अभ्यास कीजिए। तो चलिए अपने दोहों को शुरू करते हैं। हमारा पहला दोहा है, समय पाए फल होत है, समय पाए झरी जात, सदा रहे नहीं एक सी का Rahim पछतात। समय पाए यानी कि समय बीत जाने पर, और पछतात यानी कि पछताना पड़ता है। अर्थात इस दोहे के माध्यम से Rahim जी ने कहा है कि समय पर ही हमें कार्य कर लेना चाहिए, तभी उसका फल मिल पाएगा। लेकिन समय बीत जाएगा तो हमारे पास पछताने के अलावा कुछ नहीं बचेगा, क्योंकि समय सदा एक सा नहीं रहता। इसलिए जो समय हाथ लगा है उसी समय उस कार्य को कर डालिए, कल पर मत टालिए। ऐसा ना हो समय बीत जाए और आप पीछे रह जाएँ और कोई और बाजी मार जाए। तो पछताने से कोई फायदा नहीं है, समय पर कार्य कीजिए, समय बीतने पर पछताने के अलावा कुछ हाथ नहीं लगने वाला। अगला दोहा है हमारा, जे गरीब पर हित करे ते Rahim बड़े लोग, कहा सुदामा बापुरो कृष्ण मिताई जो। इस दोहे के माध्यम से Rahim जी ने कहा है, जो इंसान गरीब का हित करता है, उसके भले के बारे में सोचता है, सच में बड़ा इंसान वही है। जैसे कि सुदामा जैसे गरीब मित्र पर कृष्ण ने अपनी मित्रता जताई थी। कृष्ण जी ने ये नहीं सोचा कि वो गरीब है या अमीर है, उन्हें केवल अपनी मित्रता का भाव दिखाई दिया। तो इसी माध्यम से Rahim जी कहते हैं कि गरीबों का हित कर रहे और बड़े इंसान बनिए। अगला दोहा है हमारा, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करो किन कोए, रहीमन बिगड़े दूध को मथे न माखन होए। बिगड़ी का अर्थ होता है बच्चों बिगड़ी हुई बात। तो इस दोहे के माध्यम से Rahim जी ने कहा है कि बात अगर एक बार बिगड़ गई तो लाख करने पर भी वो सही नहीं हो पाती। ठीक उसी प्रकार जैसे कि अगर एक बार दूध फट गया तो आप उसको लाख मथते रहिए, उसमें से मक्खन नहीं निकलेगा। अर्थात जब तक दूध सही सलामत है तब तक मक्खन निकाल लीजिए, एक बार दूध फट गया तो मक्खन नहीं निकल पाएगा। इसी तरह जैसे आपके मित्र सगे संबंधी है, उनके साथ प्यार प्रेम सहयोग की भावना रखिए। एक बार बात बिगड़ गई तो फिर बात बनने वाली नहीं है।
अगला दोहा हमारा है, आवत गारी एक है, उल्टत होए अनेक, कहीं कबीर नहीं उल्ट दिए, वही एक की एक। इस दोहे के माध्यम से कबीर जी ने कहा है कि अगर कोई सामने वाला हमें कोई अपशब्द कहता है, गाली देता है, तो आप पलटकर उसको अपशब्द मत कहिए, गाली मत दीजिए। क्या होगा? आप एक अपशब्द कहेंगे, वो दो कहेगा, आप तीन कहेंगे, चार कहेंगे, इससे क्या होगा? अपशब्दों की संख्या बढ़ती चली जाएगी, वो घटेगी नहीं। इससे क्या फायदा नहीं होने वाला। इसीलिए अगर कोई सामने वाला आपको कोई अपशब्द बोलता है तो आप पलट के उसका उत्तर मत दीजिए, वो भी शांत हो जाएगा और गाली की संख्या वहीं एक की एक ही रह जाएगी। अर्थात समस्या का वहीं का वहीं समाधान हो जाएगा, कोई झगड़ा नहीं होगा। लेकिन अगर हम लोग एक दूसरे का उत्तर प्रत्युत्तर करते रहेंगे तो बात बढ़ती चली जाएगी। अगला दोहा है, तिनका कबू ना निंदिए जो पायंतर होए, कबू उड़ी आखिन परे पीर घनेरी होए। निंदिए यानी कि निंदा ना कीजिए, आखिन यानी कि आंख। तो इस दोहे के माध्यम से कबीर जी कहते हैं कि हमें कभी भी किसी भी छोटी सी वस्तु की भी निंदा नहीं करनी चाहिए। हर छोटी वस्तु का अपना महत्व है, बड़ी वस्तु का अपना महत्व है। जैसे कि छोटा सा तिनका अगर वो कभी हमारी आंख में पड़ जाए तो बहुत भयंकर पीड़ा का सामना करना पड़ सकता है हमें, बहुत ज़्यादा। कई बार वो हमारी बेचैनी का कारण बन सकता है और उससे घनेरी पीड़ा हो सकती है हमें। इसीलिए हर छोटी से छोटी वस्तु का सम्मान कीजिए, चाहे वो तिनका ही क्यों ना हो जिसे आप पांव तले रौंदते हैं। अगला दोहा है, माखी गुड़ में गड़ी रही, पंख रहे और लपटाए, हाथ मले और सिंध धुने लालच बुली बुलाए। गड़ी यानी कि गड़ना, उसी में गड़ जाना, रह जाना। तो इस दोहे के माध्यम से कबीर जी कहते हैं कि माखी, मक्खन जो है वो गुड़ खाने के लालच में उसी में फंसी रह जाती है, पंख फैलाती है उड़ने के लिए लेकिन उड़ नहीं पाती, चिपक जाती है उसमें। क्यों? क्योंकि उसका लालच उसको ये करवा देता है। ऐसे ही एक लालची इंसान अगर लालच के फंदे में पड़ जाए तो उसके हाथ में कुछ नहीं आता, केवल हाथ मलेगा और सिंध धुनेगा। अर्थात जैसे मक्खी गुड़ खाने के लालच में उसमें ही फंसकर रह जाती है, उसी प्रकार एक लालची इंसान भी जीवन में हाथ मलने के अलावा कुछ नहीं कर पाता है। तो बच्चों, ये दोहे आपके सामने इसे रखे गए हैं ताकि आप इनसे मिलने वाली सीख को अपने जीवन में अपनाएं और जानें कि हमें सही सत्कर्मों पर चलना चाहिए। लालच से दूर रहें, लोगों का सहयोग करें, एकता की भावना रखें और सत्य की राह पर चलें। अब इन दोहों का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।